नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं नवविक्रम सिंह और मेरे साथ बेहद खास मेहमान मौजूद हैं बीजेपी के वरिष्ठ नेता और 18वीं लोकसभा के सांसद भूपेंद्र यादव जी। सबसे पहले तो शुभकामनाएं 18वीं लोकसभा में चुने जाने के लिए। सर, पहला सवाल आ, हम आपकी पॉलिटिकल जर्नी पर समझना चाहेंगे, क्योंकि हम आ, हमारे दर्शकों को बताइए कि किस तरीके से राजनीतिक जीवन की शुरुआत हुई। आप अधिवक्ता परिषद के अध्यक्ष भी रहे और इसके अलावा आज तक जो पॉलिटिकल जर्नी रही है लोकसभा के सफर तक।
नहीं, अधिवक्ता परिषद का मैं राष्ट्रीय महामंत्री रहा, भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय मंत्री से लेके राष्ट्रीय महामंत्री रहा, बारह वर्ष Rajya Sabha का सदस्य रहा, संसद की विभिन्न समितियों का में काम करने का अवसर मिला और माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में मुझे केंद्रीय कैबिनेट में भी काम करने का अवसर मिला।
राष्ट्रीय महामंत्री जी। जी।
मेरा ये सौभाग्य है कि 18वीं लोकसभा में मुझे अलवर के संसदीय क्षेत्र से निर्वाचित होने का अवसर प्राप्त हुआ है। मैं आपके इस टीवी के माध्यम से सबसे पहले तो अपने अलवर के सभी लोगों का आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उन्होंने मुझे अपने प्रतिनिधि के रूप में निर्वाचित किया और लोकसभा सदस्य के रूप में निश्चित रूप से देश की राजनीति में, संसदीय विषयों में और सभी विषयों में योगदान देते हुए अपने निर्वाचन क्षेत्र और संसदीय क्षेत्र के लिए काम करना भी लोकसभा के सांसद की प्राथमिकताएं होती हैं और मैं उन विषयों को पूरा करूंगा।
सर, वही समझना चाहेंगे क्या प्राथमिकताएं रहेंगी खासतौर पर अगर अलवर की बात करें?
देखिए, हमारे क्षेत्र में पानी का भी विषय है, विकास का भी विषय है, दिल्ली के बहुत नज़दीक है, एनसीआर का विषय है, वो सारे विषय चर्चा में आए हैं और अब मैं निर्वाचित होने के बाद अपने लोगों के बीच में जाऊंगा और सरकार की जितनी भी कल्याणकारी योजनाएं हैं वो अलवर तक पहुंचे, उसके लिए मैं काम करूंगा।
सर, एक और बात, क्योंकि पर्यावरण से आपका खास रिश्ता है, पर्यावरण दिवस भी है आज, पर्यावरण दिवस पर क्या संदेश देना चाहेंगे दर्शकों को?
इस सरकार में पर्यावरण मंत्री के रूप में माननीय प्रधानमंत्री जी ने मुझे दायित्व दिया और आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिल्ली में बुद्धा गार्डन में एक पेड़ लगाया है। एक बड़े अभियान का उन्होंने बीजारोपण किया है और वो अभियान है एक पेड़ माँ के नाम। हम सब इस धरती पर जो जीवन जीते हैं और हमें जो जन्म देने वाली माँ है, अपनी माँ के साथ एक वृक्ष जरूर लगाएं। अगर माँ इस दुनिया में नहीं है तो उनकी फ़ोटो ज़रूर लगा करके इसको सोशल मीडिया में प्रचारित करें, लेकिन एक पेड़ हम अपनी माँ के नाम पे ज़रूर लगाएं। ये हरी भरी धरती है, धरती को भी हम माँ के रूप में ही कल्पना करते हैं। इसमें अगर हम पेड़ लगाएंगे तो जो आने वाले समय में जो सबसे बड़े खतरे हैं, जलवायु के तापमान का बढ़ना, धरती का बंजरीकरण होना जिसको डेजर्टिफिकेशन ऑफ लैंड, और बायोडाइवर्सिटी का संकट, इन तीनों संकट के लिए एक योगदान होगा।
कॉप 26 में प्रधानमंत्री जी ने पूरे दुनिया को मिशन लाइफ का मंत्र दिया था, एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफ स्टाइल। तो एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफ स्टाइल पे आज 5 जून को माननीय प्रधानमंत्री जी ने स्वयं वृक्षारोपण करके एक आह्वान किया है कि हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली लाइफ स्टाइल में कम से कम एक पेड़ माँ के नाम पे लगाएं। आज उसका हैशटैग भी चला है और मैं आपके Sansad TV के माध्यम से भी सबको आह्वान करना चाहता हूं कि हमारे इस जन भागीदारी के बड़े वैश्विक कार्यक्रम में सभी लोग जुड़ें, सभी सांसद भी जुड़ें, नवनिर्वाचित सांसद भी जुड़ें, अपने क्षेत्र के लोगों को भी जोड़ें।
सर शुक्रिया हम लोगों से बात करने के लिए, Sansad TV से बात करने के लिए।
Thank you, thank you.
निश्चित तौर पर आप देख सकते हैं कि Bhupender Yadav जी ने अपील की है कि जो एक पहल है पर्यावरण को बचाने के लिए, उससे सभी लोग जुड़ें, वो निर्वाचित सांसद हों या फिर देश के कोई भी आम नागरिक हों, इस पहल से जुड़ना चाहिए। कैमरामैन अजय के साथ नव विक्रम सिंह, Sansad TV, दिल्ली।